तो आज के इस वीडियो में हम लोग unboxing करने जा रहे हैं DuoPods M40, जो कि आपको mivi की तरफ से मिल जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस बॉक्स का ओवरव्यू देख लेते हैं। तो आपको सबसे ऊपर यहाँ पे mivi की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और कुछ इस टाइप के आपको ईयरपॉड्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको ट्रूली वायरलेस ईयरफोन देखने को मिल जाता है और नीचे की तरफ आपको डीप पावरफुल बेस और 5.0 ब्लूटूथ का सपोर्ट देखने को इसमें आपको मिल जाता है और 24 आवर्स की इसमें बैटरी लाइफ आपको देखने को मिल जाती है। तो चलिए देखते हैं इसके लेफ्ट साइड आपको क्या देखने को मिलता है। तो लेफ्ट साइड आपको यहाँ पे सिंपली लिखा हुआ है पुश the limits और इसके राइट साइड आपको देखने को मिलता है designed and engineered in India. तो रही बात अब इसके बैक साइड में, तो बैक साइड में आपको बहुत सारे इसके स्पेसिफिकेशंस देखने को मिल जाते हैं। H D stereo sound, super solid bass और आपको इसमें स्वीट प्रूफ देखने को मिलता है I P X four point zero और इसमें आपको वन टच सपोर्ट भी देखने को मिलता है और इसमें आपको पैसिव नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिल जाती है और यहाँ पे आपको वन ईयर वारंटी भी देखने को मिल जाती है। कुछ इस तरह का प्रोडक्ट हमको इस बॉक्स में देखने को मिलेगा। तो ये सब रहा बॉक्स पे लिखा हुआ बात। तो चलिए इसे हम लोग ट्राई करेंगे, उसके बाद देखेंगे कैसा इसका है नॉइस कैंसिलेशन, कैसा है इसका बेस और कैसी है इसकी साउंड क्वालिटी। तो चलिए अब इसे अनबॉक्स करते हैं। तो ये था unboxing एक्सपीरियंस। तो देखते हैं आपको क्या क्या मिल रहा है। आपको यहाँ पे मिल रहा है कुछ पेपर गाइड्स। तो चलिए इसे ओपन करके देख लेते हैं आपको इसमें क्या क्या देखने को मिल जाता है। रही बात इसके पैकिंग एक्सपीरियंस की, तो बहुत ही अच्छी है unboxing एक्सपीरियंस, बहुत ही इंटरेस्टिंग आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें आपको बहुत सारे पेपर वर्क देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि ये आपको यूजर मैनुअल्स, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और ये आपको एक welcome letter, कुछ इस तरह का एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए अब ये सबको साइड में रखते हैं और देखते हैं और क्या हमको देखने को मिल जाता है। इस बॉक्स में हमें एक और छोटा सा बॉक्स देखने को मिल जाता है, तो चलिए इसे ओपन करते हैं। तो इस बॉक्स में हमें कुछ ईयरबड्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक्स्ट्रा ईयरबड्स आपको दिए गए हैं। तो इसे भी मैं साइड में रखता हूं और यहाँ पे आपको चार्ज करने के लिए केबल देखने को मिल जाता है। तो ये सबको आप साइड में रखते हैं और आते हैं अपने मेन प्रोडक्ट की ओर। तो ये रहा हमारा मेन प्रोडक्ट, कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है। क्लीन एंड क्लियर लुक देखने को मिलता है और इस तरफ आपको बैक साइड में मिल जाता है इसका चार्जिंग पॉइंट और ऊपर में आपको mivi की ब्रांडिंग। तो चलिए इसे अब ओपन करते हैं और देखते हैं किस तरह का इसका लुक अंदर में आपको देखने को मिलता है। तो जैसे ही हम लोग इसे ओपन करते हैं तो आप देख सकते हैं अंदर में आपको दो ईयरबड देखने को मिल जा रहे हैं और यहाँ पे आपको कुछ लाइटनिंग देखने को मिल जाती है। तो चलिए इसे अब ओपन करते हैं और देखते हैं कैसा आपको इंटरनल लुक देखने को मिलता है।
कुछ इस तरह का आपको अंदर में देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको कुछ लाइटिंग देखने को मिल जाती है और कुछ इस तरह का एक्सपीरियंस है। और इसको मैं ओपन या क्लोज करता हूँ तो बहुत ही ये ईजिली है, ये फील नहीं होता है कि ये ओपन हुआ या फिर क्लोज, बहुत ही ईजी ओपन हो जाता है और ईजिली ये बंद हो जाता है। तो कुछ इस तरह का एक्सपीरियंस आपको इसमें देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करते हैं। बॉक्स आपको प्लास्टिक बिल्ड में देखने को मिलता है, लेकिन इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। इसकी आप फिनिशिंग देख सकते हैं, दूर से देखने में आपको लगता है कि आपको एक प्रीमियम प्रोडक्ट देखने को मिल रहा है और mivi की ब्रांडिंग भी इसमें अच्छी यहाँ पे की गई है। तो चलिए इसकी अब ईयरबड की क्वालिटी की बात करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इस ईयरबड को बाहर निकाल लेते हैं। जैसे ही हम लोग इसको बाहर निकालते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आप लाइट इंडिकेट करना शुरू कर देता है। तो इसे भी मैं बाहर निकाल लेता हूँ। इस दोनों ईयरबड में आपको लाइटनिंग देखने को मिल जाती है, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते होंगे ये ब्लिंक कर रहा है, आपको I hope आपको ये दिख रहा हो। ये कुछ इस तरह का इस दोनों में देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब देखता हूँ कैसा इसका इंटरनल बिल्ड है। बहुत ही अच्छे तरीके से इसे सेटअप किया गया है। यहाँ पे आपको चार्जिंग के लिए दो पॉइंट्स देखने को मिल रहे होंगे ईच ईयरबड के लिए। तो इस तरह का कुछ इसका लुक है। तो अब चलिए चलते हैं इसके बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं। तो इसकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है और ये जो लाइटनिंग दे रहा है ये भी आपको थोड़ा दूर से अट्रैक्ट कर सकता है। ये भी बहुत ही अच्छा फीचर्स है कि इसमें आपको लाइटनिंग देखने को मिलती है जो कि बार बार ब्लिंक कर रही है। तो रही बात इसके बिल्ड क्वालिटी की, तो इसकी भी बिल्ड क्वालिटी आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको लेफ्ट राइट इंडिकेटर भी देखने को मिलता है। जैसा कि मैंने राइट वाला अपने हाथों में लिया है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आपको चार्जिंग के लिए पोर्ट्स के दो होल देखने को मिल रहे हैं। ये बहुत ही लाइट वेट है, ये नहीं कि बहुत ही ये हेवी होगा, ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है। मैं कंपेयर करूँ इस दोनों को तो ये दोनों भी बहुत लाइट वेट है। ये कुछ फील ही नहीं हो रहा है कि हाथ में कुछ मैंने पकड़ा है। ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट आपको देखने को मिलता है, जो कि अगर आप इसे अपने कानों में लगाएंगे तो आपको अच्छा फील होगा, हल्का सा फील होगा, ये नहीं लगेगा कि आप कुछ लगाए हुए हैं। चलिए मैं इसे अब कनेक्ट करता हूँ और देखता हूँ ये कनेक्ट करने के बाद भी ब्लिंक करता है या फिर कनेक्ट किए बिना ये ब्लिंक करता है। तो चलिए अब देखते हैं इसका पेयरिंग स्पीड और कनेक्टिंग स्पीड कितना फास्ट है। सबसे पहले अगर आप इसे फर्स्ट टाइम यूज़ करते हैं तो आपको सबसे पहले इसे पेयर करना पड़ता है। तो सबसे पहले हम लोग पेयर कर लेते हैं। तो सिंपली हमें इसे ओपन कर लेना है, हम इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन कर लेने के बाद हम इसको बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकाल लेने के बाद हम लोग अपना ब्लूटूथ ऑन करते हैं। तो आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे आपको mivi का ऑप्शन आ जाता है, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे, ये पेयरिंग हो रहा है। यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं ब्लूटूथ पेयरिंग रिक्वेस्ट का ऑप्शन आ जाता है, इसे हम लोग ओके करते हैं। ये आपका पेयरिंग हो चुका है। तो आप देख सकते हैं ये इस तरह से पेयर हो जाता है और आपको यहाँ पे बहुत कुछ देखने को मिल जाता है, जैसे कि आपको यहाँ पे इसका बैटरी परसेंटेज भी देखने को मिल जाता है। तो अब इसे मैं ऑफ करता हूँ, उसके बाद मैं दिखलाता हूँ ये कितने जल्दी कनेक्ट हो जाता है। पेयर करने में थोड़ा समय लगा, लेकिन देखते हैं कनेक्ट करने में ये कितना समय लगता है। तो सिंपली हम लोग इसका ब्लूटूथ ऑफ कर देते हैं और इसे इस बॉक्स में रख देते हैं।
सिंपली हम लोग अपना ब्लूटूथ ऑन कर लेंगे सबसे पहले। तो हमारा ब्लूटूथ ऑन हो चुका है। अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हम लोग इस दोनों को बाहर निकाल लेते हैं। तो ये देख सकते हैं जैसे ही मैं बाहर निकाला ये कनेक्ट हो गया। बहुत ही जल्दी ये कनेक्ट हो जाता है, बहुत ही फास्ट इसका रिस्पॉन्स है और बहुत ही अच्छे से ये काम करता है, क्योंकि इसमें आपको ब्लूटूथ 5.0 यूज़ किया गया है। तो इसे ये कनेक्ट करना बहुत ही आसान है। आपको सिंपली इसे रिमूव करना है, इस तरह से रख देना है, उसके बाद अपने ब्लूटूथ को ऑन कर लेना है और आपको पेयर करना है और ये ऑटोमेटिकली पेयर कर लेता है। तो बहुत ही ईजी है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि इसके यूजर मैनुअल के साथ आप गो थ्रू हो जाएँ। इसमें आपको सारी इसके फीचर्स और यूजेस देखने को मिल जाती है, तो आप इसमें सारे कुछ इसको देख लें। अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़ करते हैं तो मैं रिकमेंड करता हूँ इसे आप ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि इसमें आपको सब कुछ देखने को मिलता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसमें आपको टच रिस्पॉन्स देखने को मिलता है, तो वो टच कैसे काम करता है, तो वो टच कैसे काम करता है मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। तो इसका फर्स्ट आपको मैं बताता हूँ कैसे आप इसका कॉल आंसर कर सकते हैं। आपको कॉल आंसर करने के लिए जैसा कि इसके मैनुअल पे लिखा हुआ मिल जाता है, आप कोई भी लेफ्ट या राइट में एक बार टैप करते हैं तो वो आपका कॉल आंसर हो जाता है। ये वाला, ये ये वाला, इसमें आप किसी पे भी एक बार टैप करेंगे तो आपका ये कॉल आंसर हो जाएगा। तो रही बात कि आप कॉल को रिजेक्ट कैसे करें, तो रिजेक्ट करने के लिए आपको इस दोनों में से किसी को भी दो सेकंड के लिए टच करे रहना होगा, तो वो कॉल ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएगा और वो आपका कॉल रिजेक्ट हो जाएगा। अब रही बात कि इसमें आप गूगल असिस्टेंस कैसे ऑन करें, तो गूगल असिस्टेंस ऑन करने के लिए आप इस दोनों में से किसी को भी थ्री टाइम टैप करेंगे तो ये गूगल असिस्टेंस या फिर सीरी ऑन हो जाएगा, इनेबल हो जाएगा, अगर ये आपके मोबाइल के साथ कनेक्टेड रहा तो। अब चलते हैं आगे कि कैसे आप म्यूज़िक को प्ले, पॉज, नेक्स्ट और प्रीवियस जा सकते हैं। तो प्ले पॉज करने के लिए आपको किसी भी साइड में से एक बार टच कर देना है तो ये प्ले हो जाएगा या फिर पॉज हो जाएगा। प्ले पॉज तो हम लोग सीख लिए, लेकिन अब किस तरह से हम लोग अपने म्यूज़िक को नेक्स्ट और प्रीवियस करें, तो नेक्स्ट करने के लिए आपको सिंपली अपने राइट वाले एयरपॉड में डबल टैप करना है तो वो नेक्स्ट प्ले हो जाएगा। अगर आप इसे प्रीवियस करना चाहते हैं तो आप अपने लेफ्ट वाले में डबल टैप करेंगे तो वो प्रीवियस हो जाएगा। ये बहुत ही ईजी टू यूज़ है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है तो सिंपली आप इसके मैनुअल में जाएं, सारी बातें आपको वहाँ पे मिल जाएगी। तो बहुत लोगों को ये भी प्रॉब्लम होती है कि इसमें आपको वारंटी देखने को मिलती है, तो उसे कैसे रजिस्टर करें। तो रजिस्टर करना बहुत ही आसान है। इसके मैनुअल और जो बहुत सारे आपको कार्ड्स देखने को मिलते हैं उसमें भी आपको एक इंपॉर्टेंट कार्ड देखने को इस तरह का कुछ मिलता है। तो इसमें आपको सिंपली स्टेप दिए हुए हैं, तो आप इसे पढ़ लेंगे और इसी तरह से इसे आप रजिस्टर कर सकते हैं। अब रही बात कि इसे चार्ज कैसे करते हैं, तो चार्ज करना बहुत ही सिंपल है। इसे हम लोग को ओपन करना है और जो जिसका पॉड है लेफ्ट राइट वाला उसमें हम लोग को इसे फिक्स कर देना है। तो हम लोग इसमें फिक्स कर देते हैं। फिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। अगर ये इंडिकेटर फुल है इसका मतलब आपका ये चार्ज है, ये बॉक्स चार्ज है। अगर ये आपको रेड ब्लिंक कर रहा है तो समझ जाइए कि ये डिस्चार्ज हो गया है। और इसे चार्ज करने के लिए आपको इस दोनों को इसमें फिक्स कर लें, उसके बाद इसे सिंपली बंद करके इस पोर्ट में चार्ज कर लें तो ये चार्ज हो जाएगा।
तो जैसा कि आप देख रहे होंगे मैं इसे चार्ज में लगा दिया। तो चार्ज में लगाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो लाइटिंग आपको दिख रहा है ये आपको बैटरी लेवल इंडिकेट करता है। अगर इस दोनों ईयरबड में से कोई भी डिस्चार्ज रहता है तो वो आपको रेड ब्लिंक करता है। तो इसमें अभी कोई भी डिस्चार्ज नहीं, इसलिए वो रेड ब्लिंक नहीं कर रहा है, लेकिन ये वाला लाइट आपको बैटरी लेवल इस बॉक्स का इंडिकेट करता है। तो मैंने आपको इसके बारे में सारी बात बता दी। इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। इसमें आपको बहुत सारा एलईडी इंडिकेटर भी देखने को मिलता है, जैसे कि यहाँ पे, और इस दोनों में भी आपको एलईडी इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। और इसकी क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है, इसमें बेस भी बहुत अच्छा आपको देखने को मिलता है, ट्रेबल भी बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। इसकी बैटरी लाइफ भी आपको बहुत ज़्यादा चलती है। और रही बात इसकी फिटिंग की, फिटिंग भी बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिल जाता है। इसका फिटिंग बहुत ही ईजिली ये आपके कानों में फिट हो जाता है। और मैं एक बात और यहाँ पे नोटिस किया, जैसे कि मैं इसे यहाँ पे जैसे ही ले जाता हूँ ये ऑटोमेटिकली अपने आप को अंदर ले लेता है। इसमें मैग्नेट इफेक्ट दिया गया है जो कि अच्छे से वर्क भी कर रहा है। और ये इस तरह से ये गिरता भी नहीं है। बहुत ज़्यादा मैं इसमें फोर्स भी लगा रहा हूँ तो ये गिरता नहीं है। अच्छा खासा इसमें आपको बैलेंस देखने को मिल जाता है। तो यही था आज का unboxing video. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you, thank you for watching.